कैसे हो बेटा? लास्ट लेक्चर में बेटा हमने वर्नियर कैलिपर्स के बारे में पढ़ा था। उसमें Least Count, रीडिंग कैसे लेते हैं, Zero Error क्या होता है, ये सारी बातें हमने सीखे थे। बेटा आज हमें पढ़ना है Screw Gauge. तो हेडिंग लिखो Screw Gauge, और ये डायग्राम देखो बेटा, देखो इधर। बेसिकली बेटा ये जो स्केल है ना, इस पोर्शन को बेटा इसको हम बोलते हैं स्लीव, और उस पे बना होता है मेन स्केल। लिख लो, main scale is marked at sleeve, main scale is marked at sleeve. Clear बेटा? देखो ये है बेटा स्पिंडल और ये है थंबेल। क्लियर बेटा? स्पिंडल और थंबेल जो होता है बेटा वो इंटरनली अटैच होता है। जैसे इस पेन के अंदर ये इसका सिक्का बोल लो, रिफिल बोल लो बेटा, ये क्या है देखो इस तरीके से जाके बेटा इस पीछे वाले पोर्शन से अटैच है कि नहीं। देखो जैसे इसको मैं खोल रहा हूं, देखो क्या इस पिन का टिप बेटा क्या हो रहा है, अंदर बाहर हो रहा है कि नहीं हो रहा है बेटा। इसी तरीके से बेटा स्पिंडल और थंबेल क्या होता है बेटा, आपस में अटैच्ड होता है। क्लियर है? देखो अब इसको इस तरीके से अगर हम खोलेंगे तो क्या होगा, देखो आप सोचो, स्पिंडल ये टिप है, आगे बात, और थंबेल बेटा ये वाला पॉइंट है। अब देखो इसको मैं ऐसे घुमा रहा हूं तो क्या हो रहा है, क्या ये पीछे की साइड बेटा जा रहा है कि नहीं जा रहा है, और इसको ऐसे घुमा रहा हूं बेटा तो किधर जा रहा है, ये उस साइड जा रहा है कि नहीं जा रहा है बेटा। इस तरीके से ये भी होता है। आगे बात देखो, जब हम कोई रीडिंग नहीं ले रहे होते बेटा तो ये दोनों पॉइंट आपस में क्या कर रहे होते, टच कर रहे होते। जब हमें रीडिंग लेना होता है तो थंबेल को क्या करते हैं बेटा, घुमाते हैं पीछे की साइड इस तरीके से, और ये पीछे जाएगा, साथ साथ ये भी क्या होगा बेटा, पीछे जाएगा। आगे बात, और जिस ऑब्जेक्ट को मेजर करना, जैसे बेटा मुझे इस पेन का रेडियस मेजर करना बेटा, यहां पर मैं फिक्स कर दूंगा, डायमीटर मेजर हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं है? तो लिखो बेटा, spindle and thimble are attached, are attached. अच्छा, इसको बेटा हमने नाम दिया मेन स्केल, और इसको क्या नाम दिया बेटा, सर्कुलर स्केल। देखो मेन स्केल का बेटा Least Count कुछ और हो सकता है, सर्कुलर स्केल का Least Count कुछ और हो सकता है। क्लियर है? और Screw Gauge का बेटा Least Count क्या हो सकता है, कुछ और हो सकता है। क्लियर है? तो लिखो बेटा, जैसे मान लो लेट कर इसमें कर लिखो, let let main scale is, let main scale is marked in millimetre, is marked in millimetre, then then its least count is 1 mm। Clear बेटा? मैं फिर से बोल रहा हूं, लिख लो इस बात को। मेन स्केल का मेन स्केल का Least Count कुछ और हो सकता है, सर्कुलर स्केल का Least Count कुछ और हो सकता है, और Screw Gauge का, Screw Gauge का Least Count कुछ और हो सकता है। इतनी बात बेटा समझ में आई। स्ट्रक्चर आप चाहना था बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और एक प्रिंट आउट निकाल के कॉपी में चिपका लेना, मर्जी आपकी। क्या इतनी बात बेटा क्लियर हुई? अब देखो हम क्या करेंगे बेटा, इसको समझते हैं थोड़ा सा, कैसे काम करता है, क्या होता है। इसको मैं यहां रखता हूं और इसके थ्रू मैं आपको समझाता चलूंगा, ठीक है बेटा। देखो सबसे पहली बात बेटा, जब हम कोई रीडिंग नहीं लेंगे तब की कहानी है, ये दोनों क्या होगा बेटा, टच करेगा। आगे बात, जब हम कोई रीडिंग लेंगे बेटा, इसको ओपन करेंगे तो ये गैप आ जाएगा, इस गैप को बेटा हम मेजर करेंगे, ठीक है। ये लेंथ है बेटा एल, एल कैसे लिखा जाता है इधर देखो बेटा, एल is equal to होगा main scale reading, main scale reading plus circular scale reading, circular scale reading minus zero error. बेटा लास्ट में जब मैंने पढ़ाया था आपको वर्नियर कैलिपर, तो मैंने आपको बताया था zero error is always subtracted. तो बेटा वो एक जनरल था, ऐसा नहीं कि वर्नियर कैलिपर के लिए था, ये हर जगह बेटा Zero Error हमेशा क्या होता है, सब्ट्रैक्ट ही होता है। ये बात समझ में आ गई। देखो बेटा अब इसका वर्किंग पढ़ते हैं क्या होता है। देखो ये घुमाने पे ना बेटा, इसको जब घुमाते हैं तो ये कुछ आगे जाता है। आगे बात, इसको बेटा इस तरीके से घुमाएंगे तो ये इस साइड कुछ जाएगा, तो बेटा उसको हम बोलते हैं linear displacement in one rotation. Clear है? तो सबसे पहला टर्म बेटा क्या है, linear displacement of circular scale, circular scale in one complete rotation. ये बात समझ में आई बेटा? लीनियरली डिस्प्लेसमेंट देखो बेटा, ये स्क्रू जैसा काम कर रहा है कि नहीं, इसको हम घुमा रहे हैं तो ये वाला आगे पीछे जा रहा है, उसी के साथ ये भी आगे पीछे जा रहा है। तो जैसे मान लिया बेटा यहां पर था और एक चक्कर घुमाया बेटा यहां पर आ गया, तो ये इसका लीनियर डिस्प्लेसमेंट हुआ कि नहीं हुआ? आ गई बात। तो यही टर्म मैंने लिखा, linear displacement of circular scale in one complete rotation. बेटा इसी को हम बोलते हैं पिच।
क्लियर हुआ? तो पिच का डेफिनेशन समझ में आया बेटा कि नहीं आया? It is linear distance या displacement travel by the circular scale in one complete rotation. ये बेटा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, हमें पता होना चाहिए। चलो अब दूसरी बात सुनो बेटा। दूसरी बात क्या होता है कि जो ये सर्कुलर स्केल है ना बेटा, इस पे बहुत सारे डिवीजन होते हैं और हर डिवीजन के बीच की स्पेसिंग क्या होती है, सेम होती है। लिख लो बेटा, there are number of division on the circular scale, there are number of division on circular scale. आ गई बात बेटा, division on circular scale which are equally divide, which are equally divide. लिखा बेटा इतना। आगे सब इसमें जो ये वाली लाइन है, देखो ये वाली लाइन बेटा, इसको हम बोलते हैं रेफरेंस लाइन। क्या बोलते हैं? Reference line. अब इसके रीडिंग के बारे में बेटा हम बात करते हैं, ठीक है। देखो मान लिया बेटा ये दोनों पॉइंट आपस में टच थे, ये दोनों पॉइंट आपस में क्या थे बेटा, टच थे। इसको मैंने क्या किया, घुमाया तो ये कुछ आगे गया। अब सुनना ध्यान से, पहले क्या था बेटा, इस रेफरेंस लाइन के साथ, इस रेफरेंस लाइन के साथ ये वाला जीरो आपका कौन साइड था, ऐसा कुछ रेफरेंस लाइन था, और इसके साथ ये वाला जो जीरो था बेटा आपका कौन साइड था, ठीक है। मैंने क्या किया बेटा, ये एक मोमेंट पर था ऐसे, हमने एक कंप्लीट रोटेशन बना किया इसे, इसका, और ये जो आपका सर्कुलर स्केल था बेटा यहां से चल के यहां तक आ गया। ये क्या है बेटा, मूवमेंट ऑफ सर्कुलर स्केल। तो क्या यही होगा पिच, यही क्या होगा बेटा, पिच। लिख लो, इनिशियल पोजीशन, इनिशियल पोजीशन, ये क्या बेटा, final position after one complete rotation, after one complete rotation. Clear हुआ बेटा? चलो मैं बोलता हूं बेटा कि ये फाइनल पोजीशन होता अब तीन रोटेशन के बाद, तो ये कितना होता, पिच होता कि थ्री टाइम ऑफ पिच होता बेटा? तीन कंप्लीट रोटेशन हुआ कि नहीं? अच्छा, ये तीन कंप्लीट बेटा रोटेशन एक ही सेंस में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने एक क्लॉकवाइज घुमाया, दो एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, फिर तो पंगा हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं है? ये बात समझ में आ गई बेटा कि नहीं? पिच समझ में आया सबके? अब सुनना ध्यान से बेटा, यहां पर जीरो जो है इस रेफरेंस लाइन के साथ कौन साइड हो रहा था, ठीक है। अब इसको बेटा मैं ओपन कर रहा हूं, इस तरीके से घुमा रहा था, ठीक है। अब देखना ध्यान से, बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट एक्सप्लेन करने जा रहा हूं बेटा।
ये सर्कुलर स्केल था, जीरो आपका बेटा कोनसाइड था, और इस पे सर्कुलर स्केल पे बेटा इस तरीके से लाइनिंग थी, एक दो तीन चार पांच, इधर बेटा हमने देखा तो इस तरीके से लाइन की मैंने, ये बेटा क्या था आपका 45, ठीक है। तो देखो बेटा जीरो से शुरू हुआ फाइव सिक्स, ऐसे बेटा सर्कुलर स्केल पे पीछे की साइड भी होगा कुछ, ये 45, 46, 47, 48, 49 और 50। क्या बेटा अगर ऐसा कुछ हमें दिखाई दे रहा है तो क्या total 50 division at circular scale है बेटा कि नहीं है? ये बात समझ में आ गई, क्लियर है? अरे 45 लिखा बेटा, 45 और जीरो के बीच में पांच डिवीजन और है, एक दो तीन चार पांच, तो कितने टोटल डिवीजन हो गए बेटा? 50 डिवीजन हो गए कि नहीं हो गए? ये भी बेटा वेरी कर सकता है, डिफरेंट हो सकता है बेटा हर Screw Gauge के केस में। ये बात समझ में आई? अब जरा ध्यान से सुनना बेटा, ये इसका इनिशियल कंडीशन था, रेफरेंस लाइन ये मैंने बोला ये है इसका, यही कहानी है। आफ्टर वन कंप्लीट रोटेशन, ये क्या बेटा, आफ्टर वन कंप्लीट रोटेशन, ये बात सबके समझ में आ गई। अब देखना बेटा ध्यान से, एक कंप्लीट रोटेशन के बाद ये कहानी आई तो यहां भी जीरो कोइंसाइड था और यहां भी। इसको बेटा मैं ओपन कर रहा हूं, थोड़ा सा आगे बढ़ेगा तो कौन सा कोइंसाइड होगा, यहां पर आके, यहां आके वन कोइंसाइड होगा कि नहीं होगा बेटा? ऐसे और आगे गया बेटा तो यहां पर कौन कोइंसाइड होगा, टू कोइंसाइड होगा। तो क्या यहां से लेके यहां तक आने में ऐसे बेटा ये जी, जीरो कोइंसाइड हुआ, थोड़ा सा आगे गया, वन कोइंसाइड हुआ और आगे गया, टू कोइंसाइड हुआ और आगे गया, थ्री कोइंसाइड हुआ और आगे गया, फोर कोइंसाइड हुआ और आगे गया, फाइव कोइंसाइड हुआ और आगे गया। क्या बेटा ऐसे सो ऑन बोल सकता हूं? आखिरी में जब यहां पहुंचा तो फिर से क्या हो गया, कौन सा कोइंसाइड कर गया, जीरो कोइंसाइड कर गया कि नहीं कर गया बेटा? तो क्या मैं बोल सकता हूं यहां से लेके यहां तक बारी बारी टर्न वाइज, टर्न वाइज वन से लेके फोर्टी नाइन, मतलब टोटल कितना हो जाएगा बेटा, फिफ्टी डिवीजन। क्या हुआ होगा बेटा, टर्न वाइज कोइंसाइड हुआ होगा नहीं होगा, फिफ्टी डिवीजन कोइंसाइड हुआ होगा। इसका मतलब बेटा क्या मैं इस लेंथ को छोटे छोटे फिफ्टी डिवीजन में डिवाइड कर सकता हूं कि नहीं? क्लियर हुआ बेटा? टर्न वाइज फिफ्टी डिवीजन कोइंसाइड हुआ, that means This length, इसको बेटा एल बोल रहा हूं, L can be divide in 50 equal divisions. That means L can be divided in 50 equal divisions. Clear हुआ बेटा? और यही इसका एक डिवीजन क्या होगा बेटा? Least Count होगा कि नहीं होगा? आ गई बात। और इसी का एक डिवीजन और इसी का एक डिवीजन Least Count होगा। लिखा बेटा आपने, क्लियर हुआ? आगे बढ़े, लिखो तो Least Count of Screw Gauge कितना आया बेटा? क्या ये आया pitch, pitch divided by number of division, number of division on vernier, sorry number of division on circular scale. तो ये क्या हो गया बेटा, इसका Least Count हुआ कि नहीं हुआ? Pitch divided by number of division on circular scale, बेटा इसका Least Count हुआ। ये बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? आ गई बात बेटा क्लियर। अच्छा देखो, अभी मैंने पीछे आपको रीडिंग लेना सिखाया था। रीडिंग लेना मैंने क्या सिखाया था बेटा आपको कि रीडिंग कैसे लिखेंगे? मेन स्केल की रीडिंग प्लस सर्कुलर स्केल की रीडिंग माइनस Zero Error. ये बात मैंने आपको सिखाई थी बेटा। ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन मैं कभी आपको इस फार्मूले से लिखने का सजेशन नहीं दूंगा। काफी बार बेटा ये चीज गलत करवा सकता है, नेट लेवल पर नहीं लेकिन जेईई एडवांस लेवल पर तो गलत करवा ही सकता है ये फार्मूला। आगे बात तो सुनो बेटा, रीडिंग कैसे लिखा जाएगा उसको सुनो। एल is equal to बेटा हम हमेशा लिखेंगे number of pitch, number of pitch, कितना पिच हुआ बेटा इसका, आगे बात इनटू पिच लेंथ, ये हमेशा होगा बेटा, माइनस Zero Error. क्या बोला बेटा मैंने यहां पे, मैंने number of pitch into pitch length minus Zero Error. बेटा हम हमेशा ट्राई करेंगे रीडिंग इसके थ्रू लिखे, अभी मैं तुम्हें समझाऊंगा ऐसा क्यों करना है। आ गई बात बेटा। तो अब हम कुछ डायग्राम के थ्रू रीडिंग लेना सीखेंगे। देखो बेटा ये हमारी रीडिंग है, लिखा क्या है, pitch is equal to one division on main scale. कितना बेटा, one division on main scale, ये पिच है आपका बेटा। 50 number of division on the circular scale, ये है बेटा। तो पहले इसका Least Count लिखना हो, और बेटा मान लेते हैं चलो यहीं पर मेन स्केल Is in millimetre, बेटा ये मिलीमीटर में है, तो क्या इसका Least Count होगा बेटा one M M divided by five zero. ये बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये कितना हो गया बेटा, one divided by five point zero two आएगा, कर लेना सॉल्व एम एम, ये इसका Least Count आया। ये बात समझ में आई बेटा? अब सुनो रीडिंग कैसे लिखेंगे। देखो पहले मैं उस तरीके से लिखता हूं reading, R equal to main scale reading plus circular scale reading plus minus sorry minus zero error. बेटा हमें Zero Error का कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, मैंने जीरो मान लिया, तो क्या लिखा जाएगा, main scale reading plus circular scale reading. अब सुनना बेटा ध्यान से, ये बेटा यहां पर कौन साइड रहा होगा, जीरो के साथ जीरो शुरुआत में जब कोई रीडिंग नहीं ले रहे होंगे। अब देखो बेटा ये ओपन किया, मतलब ये ऐसी कहानी में बना नहीं रहा बार बार, मतलब ये ऐसा कुछ हुआ बेटा तो मैंने ये पोर्शन आपको दिखाया है वहां पर। आगे बात देखो कहां है बेटा ये, जीरो के बाद एक दो तीन, क्या तीन डिवीजन क्लियरली दिखाई दे रहा है बेटा? तो ये रीडिंग होगी मेन स्केल रीडिंग कितना, थ्री मेन स्केल डिवीजन होगा बेटा, प्लस अभी हम देख लेंगे बेटा मेन स्केल डिवीजन कितना है, ये सारी बातें हो जाएंगी, प्लस सर्कुलर स्केल डिवीजन। देखो बेटा यहां रहा होगा, ध्यान से सुनना एकदम ध्यान से, तो जीरो कौन साइड रहा होगा बेटा, और इसने क्या किया है 45 डिवीजन बेटा कौन साइड है कि नहीं इसके साथ। अब तो ये कितना आगे चला गया बेटा, क्या एक पिच को इसने 50 पार्ट में डिवाइड किया था, क्योंकि 50 डिवीजन है, आगे बात नहीं आई। और अब 45 वाला कौन साइड है, इसका मतलब बेटा 0 1 2 3 ऐसे करते करते 45 वाला कौन साइड है, तो बेटा इस पूरे पिच को इसने कितने पार्ट में डिवाइड किया था, 50 पार्ट में, उसमें से 45 पार्ट ये कवर कर चुका है। तो क्या इसको मैं लिख सकता हूं सर्कुलर स्केल रीडिंग को pitch divided by pitch divided by 50, क्या ये एक पोर्शन का लेंथ हुआ बेटा कि नहीं हुआ, इनटू कितना 45, और यही क्या था बेटा आपका Least Count है कि नहीं है, तो क्या लिख सकते हो आप 3 M S D plus 45 into least count. ये रीडिंग लिखना आया बेटा कि नहीं आया, क्लियर है, बिल्कुल सही रीडिंग लिखी गई है। अब ध्यान से सुनो बेटा, मेरे तरीके से चलते हैं। हमने क्या बोला था बेटा, हम क्या लिखेंगे reading, number of pitch plus pitch length. आगे बात देखो बेटा, इसमें पिच कितना है, एक डिवीजन के बराबर, तो कितने डिवीजन आ चुका बेटा, एक डिवीजन, दो डिवीजन और तीन डिवीजन कंप्लीट। तो मेरे तरीके से बेटा अगर रीडिंग लिखोगे तो क्या लिखोगे, ध्यान से सुनो, मेरा तरीका देखो बेटा, तीन कंप्लीट है कि नहीं है, और कितना आगे बेटा, 45 आगे, तो प्लस ये कितना होगा बेटा, क्या इसको लिख सकते हो आप एक pitch divided by 50 into forty five, वही लॉजिक। ये बात समझ में आ गई बेटा कि नहीं आई? क्लियर है। अब एक पिच कितना बेटा, यही आपका हो गया Least Count, और तीन कंप्लीट है बेटा कि नहीं है, और तीन कंप्लीट बेटा एक एमएसडी के, एक एमएसडी के बराबर लिखेंगे यहां पर तो कितना आ जाएगा, थ्री एमएसडी। अरे पिच कितना है, एक एमएसडी के बराबर है बेटा, तो तीन कंप्लीट पिच कितना हो गया, three MSD plus forty five into least count हुआ कि नहीं हुआ? क्या मेरी ये बात समझ में आई बेटा कि नहीं आई? चलो आगे बढ़ते हैं। अब तुम्हें इस फार्मूले का इंपॉर्टेंस समझ में भी आएगा। हमने बेटा ये रीडिंग लिया, क्या है, पिच is equal to बेटा टू एम एम है, number of division on the circular scale कितना बेटा हंड्रेड है, तो इसका Least Count कितना आया, क्या इसका Least Count आएगा बेटा टू डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ये आएगा बेटा कि नहीं आएगा? Pitch divided by number of, देखो कितना आ जाएगा बेटा, पॉइंट लगाओगे जीरो और टू, क्या ये इसका Least Count हुआ बेटा एम एम में कि नहीं? ये बात सबके समझ में आ गई। चलो किताबी मेथड से रीडिंग लेते हैं। R equal to main scale reading कितना बेटा, एक दो तीन चार पांच छ सात आठ नौ, नाइन एम एम। क्यों बेटा? क्योंकि जो इस पे डिवीजन दिया हुआ है किसमें दिया हुआ है, एम एम में दिया है बेटा कि नहीं। प्लस कौन सा ओवरलैप कर रहा है बेटा, देखो ध्यान से, क्या 74 वाला ओवरलैप कर रहा है कि नहीं? इसका मतलब जब यहां था तो जीरो। ये बात समझ में आई बेटा कि नहीं आई? यही मैं गलत तुम्हें बता रहा हूं, ये चीज नहीं होगी, अभी बताऊंगा। तो कितना लिख दिया बेटा, अगर मैंने किताबी मेथड से लिखा तो 75 इंटू Least Count, और Least Count कितना बेटा, nine M M plus seventy five point zero two, clear है बेटा, एम एम। ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पॉइंट वन फाइव जीरो, आएगा बेटा कि नहीं आएगा, क्लियर है। और ये आ जाएगा बेटा एम एम, डेसिमल के बाद दो ही प्लेस तक। ये बात समझ में आ गई बेटा कि नहीं आई? अच्छा चलो, ये तो कहानी हो गई बेटा। अब तुम्हें समझाता हूं इसमें गलती क्या है, अभी तुम्हारे समझ में आएगा बेटा। ये है गलत, क्यों गलत है अभी समझ में आ जाएगा। चलो देखो इधर, मैंने कहा मेरी तरीके से बेटा रीडिंग लेते हैं। Are equal to pitch कितने, देखो दो एम एम का एक पिच होगा बेटा कि नहीं होगा, तो एक पिच, दो पिच, तीन पिच और चार पिच, चार पिच।
कंप्लीट है, प्लस अब यहां के बाद से बेटा ये क्या एक कंप्लीट पिच हुआ? नहीं हुआ। तो ये कितना आगे गया बेटा? क्या ये गया बेटा 75 बाई हंड्रेड इंटू पिच, और यही क्या है, Least Count है बेटा कि नहीं है? और चार पिच किसके बराबर बेटा, आठ एम एम के बराबर है कि नहीं है? आठ एम एम प्लस बेटा वही कहानी है, कितना जाएगा, पॉइंट वन फाइव। क्लियर है? कितना आ गया बेटा, eight point eight point one five M M. बेटा ये रीडिंग सही है। अब मैं तुम्हें बताता हूं बेटा ये गलत क्यों है, ये वाली रीडिंग ध्यान से सुनना। देखो बेटा यहां से शुरू करेंगे तो ये जब हंड्रेड रोटेशन कंप्लीट करेगा ना, क्लियर है बेटा कि नहीं है? इस तरीके से हंड्रेड रोटेशन बेटा हंड्रेड डिवीजन कंप्लीट करेगा तो यहां पे पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा बेटा? इसका मतलब यहां से यहां तक जाने में कितना डिवीजन बेटा, पचास डिवीजन होगा कि नहीं होगा? आगे बात, तो बेटा आठ तक तो इसने चार रोटेशन कंप्लीट किया होगा, लेकिन आठ से नौ जाने में पचास किया होगा और नौ से दस के बीच में पच्चीस और किया होगा। मेरी बात समझ में आई बेटा कि नहीं आई? तो आप या तो क्या करो, यहां पर ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करो। क्लियर हुआ बेटा कि नहीं हुआ? आगे बात, इसमें एक एम एम कितना गया बेटा, ट्वेंटी फाइव जैसा हुआ कि नहीं हुआ? अरे बोलो। और पिच बेटा हमने निकाल रखा है सेवेंटी फाइव है, सारी कहानी है कि नहीं है? कर सकते हो बेटा कि नहीं कर सकते हो? इसमें एक मिनट रुक जाओ, इसमें बेटा थोड़ा सा पंगा है, इसको सही कर देता हूं मैं। ये फोर पिच बेटा कितना हुआ, फोर, और ये बेटा शायद मैंने कैलकुलेशन गलत लिखा है, मल्टीप्लाई कर लो। देखो सेवेंटी फाइव को बेटा टू से मल्टीप्लाई करोगे अगर आप, Least Count ये है तो सेवेंटी फाइव इंटू टू कितना आएगा बेटा, जीरो पंद्रह बेटा, और दो पॉइंट पे ये लगेगा बेटा, ये वन पॉइंट फाइव आएगा, मेरी गलती बेटा। तो ये कितना आ गया, वन पॉइंट फाइव आएगा, तो ये कितना था, ten point five zero M M. Clear बेटा? और ये कितना था बेटा, वन पॉइंट फाइव, तो ये कितना, नाइन पॉइंट फाइव। ये बात समझ में आई बेटा कि नहीं आई? क्लियर है? तो इसमें एरर समझ, ये वाला मेथड गलत क्यों करा देता बेटा, समझ में आया? फिर से रिपीट कर रहा हूं बेटा, ये एट्थ तक तो चार कंप्लीट कर चुका हूं बेटा, और एट्थ से नाइन्थ तक जाने में कितना बेटा, फिफ्टी कंप्लीट किया होगा जीरो से, और नाइन से टेंथ के बीच बेटा फिफ्टी से हंड्रेड वाली रोटेशन आएगी कि नहीं आएगी? तो यही चीज बेटा यहां पर गलत कर रहा हूं मैं, मैंने नाइन तो कंप्लीट ले लिया और सेवेंटी फाइव रोटेशन भी ले लिया, तो ये पंगा करवा देता है ये मेथड, इसीलिए बेटा सही है। छाप जो सारा कुछ छाप लिया बेटा। चलो अब हम पढ़ेंगे बेटा Zero Error की कहानी, कुछ ज्यादा टफ नहीं है। देखो बेटा जो आपका रेफरेंस लाइन वाला जीरो था ना, ये वाला जीरो, अगर बेटा ये एग्जैक्टली यहीं पर है तो कोई एरर नहीं है, क्या बोलेंगे बेटा, नो Zero Error. इधर देखो बेटा, अब जैसे ये है, इसमें बेटा कुछ रीडिंग ये क्या कर रहा है, दिखा रहा है। देखो अब ये देखा जाए तो जीरो बेटा कंप्लीटली दिख रहा है और पहली लाइन यहां कहीं नीचे होगी, तो अपना सर्कुलर स्केल कहां बेटा, बिटवीन जीरो एंड वन। तो ये रीडिंग कितना होगा बेटा, देखो ध्यान से, क्या ये फिफ्टीन कोइंसाइड कर रहा है बेटा कि नहीं, तो हम क्या बोल सकते हैं, फिफ्टीन इंटू Least Count. बेटा यही एरर होगा कि नहीं होगा, आ गई बात। और यही माइनस कर देंगे हम फाइनली। यहां देखो बेटा जीरो ऊपर है बेटा कि नहीं है, क्लियर है। तो कितना डिवीजन आगे चला गया बेटा, मान लिया इसका जीरो यहां पर होगा, कितना डिवीजन आगे चला गया, एक और दो, क्लियर बेटा। तो इसमें एरर कितना आएगा बेटा, माइनस का टू इंटू Least Count, ये आएगा बेटा कि नहीं आएगा। अच्छा इसको लिखते कैसे, इसको ध्यान से सुनो बेटा। देखो फोर्टी फाइव डिवीजन यहां दिखा रहा है, forty six, forty seven, forty eight, forty nine and fifty division है बेटा कि नहीं है। और कौन सा वाला कोइंसाइड कर रहा है, फोर्टी एट। तो बेटा इसमें भी वैसे ही करते हैं जैसे हम वर्नियर स्केल में करते थे, नेगेटिव Zero Error लेते time. Total number of division, total number of division minus number of, number of coinciding division, coinciding division into Least Count. देखो बेटा फोर्टी एट वाला कोइंसाइड कर रहा है, फिफ्टी है और माइनस आगे लगा लो, अगर चाहो आप इसमें से माइनस कर दो, क्लियर बेटा। तो क्या जाएगा ये, यही कहानी आएगी कि नहीं आएगी, क्या ये बात समझ में आ गई बेटा? वर्नियर वाली बात अगर ध्यान से देखा है तो ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी बहुत इजीली। आगे बढ़े, कुछ क्वेश्चंस करें। देखो बेटा क्वेश्चन क्या गिवन है, A Screw Gauge having hundred equal division and pitch of length one millimeter. It is used to measure diameter of a wire of length five point six centimeter. The main scale reading is one millimeter and the circular forty-seven division coincide with the terminal. देखो बेटा, the sorry coincide with the main scale. Find the surface area. Use pi is equal to twenty-two by seven. बिल्कुल परेशान होने वाली बात नहीं बेटा। लेंथ में वायर का गिवन है कितना, फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, क्लियर है बेटा। इसका डायमीटर बेटा हम क्या कर रहे हैं, equal division and pitch of length इतना एमएम बेटा। इसका अगर हम Least Count लिखें तो कितना आएगा बेटा, वन डिवाइडेड बाई हंड्रेड एमएम आएगा बेटा कि नहीं आएगा। तो ये कितना हो गया, पॉइंट जीरो वन एमएम। अब तुम्हें बताऊं यह कितना होता है, जो आपके ये दो छोटे छोटे डिवीजन है ना बेटा, उसको भी ये हंड्रेड पार्ट में डिवाइड कर रहा है, उसको भी ये मेजर कर सकता है एक्यूरेसी के साथ।
आगे बात, ये इसका Least Count हुआ। आगे की कहानी देखो बेटा। अब देखो, अब रीडिंग अगर हम लिखें बेटा तो क्या दिखा रहा है, इसने बोला मेन स्केल रीडिंग कितना है, तो इसने क्लियरली बता दिया मेन स्केल रीडिंग। जो हमने पीछे गलती निकाली थी ना बेटा इस वाले में, इसमें वर्नियर स्केल रीडिंग लिखने में गलती होती थी। अगर लैंग्वेज वाइज लिखा है तो कोई पंगे नहीं है, आप देख सकते हो आसानी से। तो रीडिंग कितना है बेटा इसमें, वन एम एम प्लस कौन सा कौन सा ऐड कर रहा है बेटा, फोर्टी सेवन, तो forty seven into into Least Count कितना आ गया बेटा, one point four seven Least Count ये रहा बेटा आपका। क्या ये आपका डायमीटर आ गया कि नहीं आया बेटा, डी की वैल्यू। अब सरफेस एरिया निकालना बेटा इसका, तो सरफेस एरिया होता बेटा आपका एस is equal to, ये वाला सरफेस एरिया कितना होगा बेटा, two pi R into L होगा बेटा। अब देखो टू are को मैं लिख सकता हूं डी, और पाई को कितना बेटा, twenty two by seven, one point four seven. आगे बात बेटा, अच्छा यूनिट को कन्वर्ट कर लेना बेटा सही से, ये एम एम आया है तो सेंटीमीटर में बेटा अगर हम कन्वर्ट करें तो माइनस वन होगा, इंटू लेंथ कितना बेटा 5.6 सेंटीमीटर। तो बेटा इसको जो सॉल्व करोगे आप सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, कर लेना मल्टीप्लाई। बस एक चीज का ध्यान देना बेटा, इसमें बहुत सारे सिग्निफिकेंट है, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं। इसमें बेटा डेसिमल देखो मल्टीप्लाई बेटा इसमें तीन है, इसमें कितना बेटा दो है, तो आपका आंसर दो सिग्निफिकेंट में लिखा जाएगा। ये बात क्लियर हुई बेटा कि नहीं हुई, इसका ध्यान रखना और कुछ नहीं है। आगे बढ़े, क्लियर हुआ बेटा। देखो अगला क्वेश्चन क्या बेटा, Screw Gauge of pitch point five M M and there are fifty division on the circular scale, तो Least Count कितना बेटा, point five divided by fifty M M होगा बेटा कि नहीं होगा, क्लियर है। The reading on the main scale is two point five M M. देखो बेटा एक कंप्लीट रोटेशन में कितना चलेगा, पांच एम एम, तो टू पॉइंट फाइव दिख रहा है बेटा, तो रीडिंग कितना हो गया, फाइव पिच हो गया कि नहीं हो गया, plus and the circular scale बीसवां division बेटा क्या हो रहा है, कोइंसाइड कर रहा है, तो कितना बीस डिवाइडेड बाई पचास इंटू कितना बेटा, Least Count.
या तो पिच बोल लो, Least Count नहीं होगा बेटा, पिच होगा, गलती मेरी। ये बात समझ में आ गई बेटा। अब यही क्या आपका Least Count है कि नहीं है? Least Count आपको पता बेटा ये कितना हो जाएगा, पाँच कंप्लीट पिच है तो कितना बेटा 2.5 हो गया, ये आ गया, plus twenty into point five by fifty बेटा कर लेना सॉल्व, मेरा काम नहीं है ये। अब ये बात क्लियर हुई। आगे देखो बेटा, Screw Gauge of pitch two M M and there are hundred division on the circular scale. Least Count कितना बेटा, two divided by hundred M M is equal to point zero two M M आएगा। आगे देखो बेटा, when the circular scale lies between fifth and sixth division बेटा, फिफ्थ देखो zero one two three four fifth six बेटा आपका सर्कुलर स्केल यहां है, ठीक है। फिर से बेटा इसमें वही पंगा है, देखो यहां तक दो कंप्लीट रोटेशन होंगे और यहां तक बेटा फिफ्टी होगा होगा और इसके आगे बेटा फिर फिफ्टी से हंड्रेड वाला कहीं मिलेगा यहां पर आके। क्लियर बेटा, हमें रीडिंग लिखना है कितना आया। One division of the main scale is one M M and the seventy fifth division of the circular scale coincide with the reference line. हमें बेटा सारा कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। तो देखो एक पिच, दो पिच, तुम्हारा रीडिंग कितना बेटा टू पिच, और यहां से बेटा देखो यहां से लेके यहां तक हंड्रेड होता डिवीजन और यहां सेवेंटी फाइव वाला कोइंसाइड हुआ है तो plus seventy five by hundred pitch, और एक पिच कितना बेटा दो एम एम का है कि नहीं है, निकाल सकते हो बेटा आप कि नहीं। क्लियर है, पक्की बात, कर लोगे सॉल्व, कर लेना। इधर देखो बेटा, ये जेईई एडवांस ने पूछा था बेटा, लेंदी क्वेश्चन है। Consider a vernier caliper in which each 1 centimeter on the main scale is divided into 8 equal parts. Clear बेटा, तो पहले वर्नियर कैलिपर के बारे में बेटा हम आइडिया लेते हैं। इसने एक सेंटीमीटर को क्या किया बेटा, मेन स्केल पर आठ पार्ट में डिवाइड किया, तो वन एमएसडी कितना हुआ बेटा, क्या वन बाई एट सेंटीमीटर हुआ बेटा कि नहीं हुआ? क्लियर हुआ, ये वन एमएसडी हो गया। आगे देखो बेटा, and a Screw Gauge with hundred division on its circular scale. Screw Gauge के लिए बेटा एन इक्वल टू कितना दिया इन्होंने, हंड्रेड। अच्छा आगे क्या लिखा बेटा इसमें, fifth division of vernier scale coincide with fourth division on the main scale. तो मैं लिख सकता हूं इसके लिए बेटा फिर से fifth vernier scale division five equal to four MSD लिखा जा सकता बेटा। तो वन वीएसडी कितना हुआ, Four by five M S D. तो इसका Least Count कितना है बेटा, क्या इसका Least Count आएगा one M S D minus one B S D, that is one by five M S D. और एक एम एस डी कितने का बेटा, वन बाई एट का, तो कितना आ गया बेटा वन बाई फोर्टी सेंटीमीटर। ये इसका Least Count आया बेटा कि नहीं आया? चलो ऑप्शंस पढ़ते हैं। ऑप्शन क्या बेटा, पहला ऑप्शन चेक करना पड़ेगा बेटा हमें। If the pitch of the Screw Gauge is twice the Least Count of the vernier caliper, जो इसका पिच है बेटा, तो देखो अब ध्यान से सुनना, Least Count of vernier caliper बेटा हमने निकाल लिया, Screw Gauge कितना होगा, ये होगा पिच डिवाइडेड बाई एन। और पिच कितना बेटा, ध्यान से सुनना, if the pitch of the Screw Gauge is the twice the Least Count of the vernier caliper, vernier caliper का Least Count है इसका ट्वाइस, क्लियर हुआ बेटा? तो इसका ट्वाइस कितना, two by forty divided by hundred, तो बेटा ये आ गया टू बाई ट्वेंटी आया, टू बाई ट्वेंटी आ गया बेटा, तो ये आ गया कितना, one divided by this. Clear हुआ बेटा कि नहीं हुआ? तो ये तो आंसर नहीं है बेटा, फर्स्ट नहीं है। सेकंड देखो बेटा, अच्छा सेम एबव लैंग्वेज है लेकिन then Least Count है जितना बेटा, इसको डिवाइड कर लो। वन को बेटा अगर आप डिवाइड करोगे इससे तो पॉइंट लगाओगे दस हो जाएगा, जीरो लगाओगे हजार हो जाएगा बेटा। तो ये तो आ गया बेटा, बी आंसर आया कि नहीं आया, देखो इसको सॉल्व कर लो तो यही आएगा बेटा, point zero zero five M M आएगा कि नहीं आएगा, क्लियर है। आगे बढ़े बेटा, तीसरा पार्ट बेटा चेक करते हैं क्या दिया है। If the Least Count of the linear scale of the Screw Gauge is twice the Least Count of the vernier scale, then the Least Count of the Screw Gauge is बेटा देखो लैंग्वेज पढ़ो बेटा एक बार, जो इसने बोला Least Count vernier scale बेटा, वर्नियर कैलिपर का कितना वन बाई फोर्टी, वही Least Count बेटा इसी का ट्वाइस कितना हो जाएगा, ये वन बाई ट्वेंटी होगा बेटा कि नहीं होगा। यही Least Count किसका बेटा, लीनियर स्केल है आपका, क्लियर हुआ बेटा कि नहीं हुआ? तो इसका मतलब जो Screw Gauge है बेटा उसका लीनियर स्केल जो है उसके बीच की गैपिंग कितनी है, वन बाई ट्वेंटी है बेटा कि नहीं है। ये बात समझ में आ गई। अब देखो बेटा लिखा क्या है, the circular scale move by two division on the linear scale. इसका मतलब बेटा जो आपका Screw Gauge है वो दो डिवीजन मूव करता बेटा एक कंप्लीट रोटेशन में, ये हमें गिवन है। तो पिच कितना हो गया बेटा इस तीसरे केस में, पिच इजकल टू हो गया बेटा one by twenty into two, clear है। तो ये हो गया बेटा वन बाई टेन, पिच आ गया बेटा। नंबर ऑफ डिवीजन हमें हंड्रेड गिवन है, सॉल्व कर दोगे बेटा ये आंसर आ जाएगा। देखो एक बार ध्यान से, क्लियर हुआ बेटा कि नहीं हुआ? सेंटीमीटर मिलीमीटर को देख लेना आता है कि नहीं आता है, मतलब बेसिकली बात समझ में आई बेटा कि नहीं आई? क्लियर है? आगे बढ़े। तो आज के लिए बेटा इतना ही। Screw Gauge बेटा खत्म हो गया। आपका अगला टॉपिक होगा बेटा काइनेमेटिक्स।